से बात की है, इसको कुछ वेकेंसी के इंफरमेशन दी है, जहां इसको अच्छा लेगे वहाँ चौप के लिए अपलाय कर दे यह तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने पढ़ाई की है, तो इस चीज का कुछ तो यूज होना ही चाहिए अग KhalifAterson, तुम चुप क्यों हो, अविनाज ने जो वेकeंसी सिस तुम्हें बधाई, तुम्हें वो जची नहीं किया? जी नहीं, रैड, किसे यही सब जचता है रादिका बिठा, तुम चुप क्यों हो हम से कहो हम तुमारे डैड है हम से नहीं कहोगी तो फिर किस से कहोगी हाँ अगर अबिनाश ने कुछ गलत बात कही है तो हम अभी तुम्हारे सामने इसके कान कीचेंगे कुछ कहने की जुरूत नहीं है अभी नाश इसके पीछे जॉब के लिए पढ़ा होगा और ये बात इसे पसंद नहीं होगी लेकिन ममी, मैं तो इसके लिए कह रहा था कि एक मिनिट अभी नाश पहले इसका दिल भी तो जान ले कि ये क्या चाहती है हा रादिका, अभी नाश की बात छोड़ो शादी से पहले तुमने कभी तो सोचा होगा कि पढ़ाई खत्म करने के बात तुम क्या करोगी कौन से करियर की तरफ रुजहाने तुमारा इसकी तरफ मत देखो ये तो हर बात को लाइटली लेता है तुम अप्नी बोले ममा, हमारी थिंकिंग से एजुकेशन लेने का मतलब नौलिज हासिल करना होता है और ताउची तो कहते हैं कि ज्यान ज्यादा से ज्यादा बड़ोरना चाहिए टेक्सबुक से आखे भी पर शरूरी नहीं कि इस ग्यान का इस्तेमाल सिर्फ करियर बनाने के लिए ही किया चाहिए ममा, हमारी सोच तो ये कहती है कि घर ग्रहस्ती चलाना भी एक फुल टाइम जोब, एक लाइफ टाइम करियर है वाँ बेटा, वाँ टाइड, आप भी इसकी थिंकिंग को सपोर्ट कर रहे है अबिनाश, हर किसी को अपनी थिंकिंग, अपनी लाइफ स्टाइल को तै करने और चुनने की आजादी है और वैसे भी, राधिका गलत नहीं कह रही है घर ग्रेस्ती को समालना अपने आप में एक कम्प्लीट करियर है बात एप्टिट्यूट की होती है और अगर ये इस बात को इतना स्ट्रॉंगली फील कर रही है तो तुम क्यों अपनी सोच को इसके उपर थोपना चाहते हो राधिका, तुम्हारे जो मन में आये तुम वही करो, बस और हाँ विनाश, तुम इसे किसी बात के लिए फोर्स नहीं करोगे ठीक है